Hello and welcome to light of law. मेरे सारे बिहार के शिक्षक शिक्षिकाओं जो टीआरई वन, टू और थ्री में हुए हैं और साथ ही नियोजित शिक्षक जो इस बार आए हैं और साथ ही जिनका कुछ नंबरों से सिलेक्शन नहीं हुआ है, आप सबके लिए मैंने बताया था कि ऑनरेबल हाई कोर्ट पटना ने एक फैसला दिया था जो बहुत ही क्लियर था ctet के मामले पर, और उसके साथ ही अन्य भी तमाम प्रमाण पत्रों की विसंगतियों के कारण अब एक बड़े पैमाने पर लोगों की नौकरियां जा रही हैं। आपने तमाम देखा होगा, जैसे ही मैंने आपको ये खबर रिवील की थी, ऑनरेबल कोर्ट का जजमेंट बताया था, उसके बाद आपने तमाम लोगों के वीडियोस भी देखे होंगे जिसमें ये चीज़ें कही जा रही हैं। यहाँ पर आप लोगों का जो है कमेंट सेक्शन में मुझे दो सवाल प्रमुख रूप से दिख रहा है। एक तो महिलाओं का सवाल आ रहा है कि चूंकि अब ctet की एलिजिबिलिटी सिर्फ बिहार की महिलाओं के लिए बेरासी नंबर पे है, जबकि बड़े पैमाने पर अन्य राज्यों की महिलाएं भी बेरासी नंबर पर महिला का आरक्षण का दावा करते हुए जो है आपके टीआरई वन और टू में सेलेक्टेड हुई हैं और अब उन्हें जो है निकालने की प्रक्रिया की जा रही है। तो ऐसे में जो महिलाएं एक दो नंबर से जिनका चयन नहीं हुआ, क्या अब सेकेंड List जो है वो शिक्षा विभाग लेकर के बीपीएससी लेकर के आएगा और उन्हें मौका देगा टीआरई टू में और वन में? एक सवाल तो महिलाओं का है, साथ ही पुरुष वर्ग के साथियों का भी एक बड़ा सवाल ये है कि जैसे कि, अ, आपकी जो पीएच कैंडिडेट हैं उनको लेकर के भी जो आरक्षण की बात हो रही है उसमें क्या पद खाली हो रहे हैं और उनको मिलेगा, और जो पद मेलाफाइड इंटेंशन से जो लोग निकाले जा रहे हैं नौकरियों से जिनके सर्टिफिकेट गलत हैं, क्या उनकी जगह पर नए फ्रेश लड़कों को मौका मिलेगा, साथियों को मौका मिलेगा जो कि हैं एक नंबर दो नंबर से छट गए हैं, जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाया है। ये दो चीजें हैं। एक केस और आपका जो भाषा अर्हता का लेकर के टीआरई टू को रद्द करने को लेकर के चल रही है ऑनरेबल हाई कोर्ट में, जिसमें चौंतीस याचिकाएं दायर हैं कि चूंकि खेल के बीच में खेल का नियम बदला गया है, उसकी सुनवाई अभी पेंडिंग है, उसकी सुनवाई होने के बाद यह फैसला आएगा तो मैं आपको उसका ब्रीफ दे पाऊंगा। इसलिए जो लगातार आप लोग उसको कमेंट कर रहे हैं कि क्या टीआरई टू रद्द होगी या नहीं होगी, उसका मैं आपको एक जल्दी ही अपडेट दूंगा अगले हफ्ते में, जैसे लिस्टिंग होती है फिर मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल इन दो पक्षों पर शिक्षा विभाग का क्या जवाब है और बीपीएससी के पास क्या रिकॉर्ड है, इन दो पहलुओं पर मैं आपसे आज बात कर लूंगा। चैनल पर नए या पुराने साथी हैं, सब्सक्राइब करके जुड़े रह सकते हैं। आपको पता है कि ऑथेंटिसिटी क्या होती है और मैं कोशिश करता हूं कि आपको जब भी मिलूं ऑथेंटिक और सत्य जानकारी के साथ मिलूं। देखिए, ctet और ये जो लोग निकाले जा रहे हैं जिनके दस्तावेज गलत है, और मैं आपको बताऊं कि अभी ये संख्या बहुत कम आप लोगों को दिख रही है। मैं इस बात के खिलाफ नहीं हूं कि अन्य राज्यों के साथी जो हैं वो बिहार के शिक्षक भर्ती में आए। मैं इसके खिलाफ बिल्कुल भी नहीं हूं, लेकिन इस बात का मैं पुरजोर विरोध करता हूं। ये मेरा स्टैंड है कि गलत तरीके से आप फर्जी फेक दस्तावेज बना करके, मैं डे वन से बोल रहा था कि आप फेक दस्तावेज बनाएंगे, पकड़े जाएंगे, आपकी नौकरी चली जाएगी। तो मैं इसके खिलाफ हूं कि आप गलत तरीके से किसी बिहारी का हक ले रहे हैं, क्योंकि अगर आप गलत तरीके से नहीं आते तो किसी एक बिहार के लड़के या लड़की का सिलेक्शन होता। ऐसे में जो आप लोग मुझसे कह रहे हैं कि अब हमारी मदद कीजिए, तो मुझे जो मेल आप में से दो तीन साथियों ने किया है कि सर इसमें क्या करें, देखिए इसमें कुछ नहीं कर सकते हैं, आपका दस्तावेज गलत है, आपको पहले ही सोचना चाहिए था कि आप गलत तरीके से भर्ती में क्यों जा रहे हैं, इसलिए मैं आपका केस नहीं ले पाऊंगा, मुझे माफ कीजिए, मैं गलत लोगों का समर्थन नहीं करता हूं, मैंने पहले ही चेताया था सबको। अब जो है कि पद मिलेंगे कि नहीं, क्या सेकेंड List आएगी, जो आप लोगों का सवाल है, महिलाओं के सवाल को पहले एड्रेस करते हैं। देखिए बीपीएससी के पास दोनों महिला और पुरुष दोनों समझ लीजिए, टीआरई वन टू और थ्री जो कि रद्द हो गया थ्री, टीआरई वन और टू का, का पूरा का पूरा रिजल्ट है उनके पास। आप सबके कितने स्कोर आए हैं वो बीपीएससी के पास है कि अगर 90 नंबर पे, एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन बता रहा हूं, 90 नंबर पे अगर किसी का सिलेक्शन हुआ है तो नवासी वाले का नहीं हुआ है तो 89 वाले का उसके पास है, अगर वो चाहेगी तो दे सकती है और ये ब्यौरा वो देने के लिए तैयार है। बीपीएससी ने स्पष्ट तौर पे ये कहा है जो हमें सूचना मिली है। लेकिन शिक्षा विभाग इसको लेकर के अभी जो है अग्रसर नहीं है। शिक्षा विभाग ऐसी कोई प्लानिंग नहीं कर रहा है कि जिन लोगों को निकाला जा रहा है उनकी जगह पर नए बच्चों को जिनका एक नंबर दो नंबर से सिलेक्शन नहीं हुआ है उनको एक सेकेंड List के जरिए लिया जाए। ये शिक्षा विभाग अभी इसको लेकर के प्रयासरत नहीं है। इसके लिए आपको प्रयास करना पड़ेगा और हमको प्रयास करना पड़ेगा। या तो हाई कोर्ट में याचिका डालनी पड़ेगी या फिर और हाई कोर्ट में याचिका डालनी पड़ेगी। That is not means कि मुझे मेरे पास आइए और मुझे पैसा दीजिए और केस कीजिए। अगर मुझे डालना है तो मैं फ्री में कर दूंगा, लेकिन पहले मुझे सरकार को शिक्षा विभाग से एक चीज कंफर्म करनी पड़ेगी, आप लोग की बात पहुंचानी पड़ेगी और आप लोग भी अपने माध्यम से पहुंचाइए कि जब गलती आपकी है, आपने काउंसलिंग ठीक तरीके से की नहीं, आपने रिजल्ट के टाइम में ठीक से काम किया नहीं, आपने सर्टिफिकेट्स की ठीक से जांच नहीं की, सीटेट बीटेट देखा नहीं आपने क्या है क्या नहीं है, कितने परसेंट मार्क्स हैं, गलती आप लोगों ने की और भर दिया सारा सजा जो दे दिया बिहार के बच्चों और बच्चियों को दे दिया, पद भर दिया आपने। तो ये गलती आपकी है तो इसको सुधारना पड़ेगा, ये आपकी गलती है। कोर्ट से भी ये ऑर्डर हो सकता है, इसलिए मैं शिक्षा विभाग को भी ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग ये इससे पहले कि बच्चे कोर्ट में चले जाएं, आप लोग खुद ही सेकेंड List लेके आइए। हालांकि शिक्षा विभाग इसमें दूसरा प्रयास कर रहा है, ये भी मैं आपको बता चलूं कि इन सारे पदों को जो खाली हो रहे हैं एक बार फिर से बड़ा पद बना करके एक नई फ्रेश भर्ती आप लोगों के बीच में ले जाने की तैयारी में है कि सरकार ये दिखाए कि हम देखिए एक बार फिर से बहुत ज्यादा पद के साथ आपकी नौकरी लेकर के आए हैं। लेकिन ये गलत उन बच्चों के साथ है, उन बच्चियों के साथ है जो अपने लिए परीक्षा देने गए, घर से कितना दूर एग्जाम सेंटर पे गए, एग्जाम दिए हैं, तैयारी किए हैं, फॉर्म भरे हैं और उसके बाद एक नंबर से उनका सिलेक्शन नहीं हुआ और गलती है सरकार की।
तो ये उनके साथ गलत होगा, इसलिए उन्हें आपको अस्थायी तौर पर मेरिट, सेकंड मेरिट लिस्ट निकाल करके उन्हें देना चाहिए और आप लोगों को भी इसके लेकर के मुखर होना चाहिए। ट्विटर पे एक ट्रेंड बहुत जल्द प्लानिंग के बाद चलाया जाएगा इस मुहिम को लेकर के कि जितने लोग लगभग सात हज़ार से ज़्यादा पद खाली होने वाले हैं, तो इतने पद जो हैं फिर से भरे जाएं बिहार के बच्चे बच्चियों के लिए, या फिर अन्य राज्यों के भी जो वाजिब जो लोग हैं जिनका मेरिट है, जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, उनको दिया जाए, ताकि ये जो है सरकार की गलती का सुधार हो सके, इसका प्रयास किया जाएगा। लेकिन जहां तक आप लोग का जवाब है तो शिक्षा विभाग, बीपीएससी तैयार है रिजल्ट देने के लिए, शिक्षा विभाग जब भी मांगेगा बीपीएससी उन्हें रिजल्ट दे देगी, लेकिन सरकार शिक्षा विभाग अब इस चीज के लिए तैयार नहीं है, तो आप लोगों को आगे आना पड़ेगा। मैं आज भी सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बात बता रहा हूं, बाद में अभी सारे लोग वीडियो देखेंगे, फिर बहुत सारे लोग वीडियो बनाएंगे भी हमें देखने के बाद, लेकिन आपको जो है इस चीज के लिए तैयार होना पड़ेगा, आगे आना पड़ेगा, ये मुहिम चलानी पड़ेगी कि पद जो खाली है। और दूसरी बात कि भर्ती कब आ रही है, टीआरई का एग्जाम फिर से कब होगा, टीआरई थ्री का, इसको लेकर के थोड़ा सा संशय है। मैं आपको अगली वीडियो में इसका स्पष्ट करूंगा कि कब आपकी टीआरई की भर्ती आ रही है, तब तक के लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा। उम्मीद करता हूं आपको जानकारी मिल गई होगी। चैनल पर नए या पुराने साथी हैं, जुड़े रहिए। मिलता हूं आप सबसे, नमस्कार।